Good morning साथियों, सभी को सुप्रभात। आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत है आपके अपने चैनल science fighter classes में। दोस्तों आज है 18 जुलाई और 18 जुलाई के करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी को आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, है मुश्किल क्या और आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। बस इन्हीं विचारों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी तैयारी को जारी रखें, निश्चित ही आप अपनी सफलता की ओर बढ़ते चले जाओगे। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। भारतीय सेना ने किस देश के साथ नोमेडिक एलिफेंट सैन्य अभ्यास किया है? ऑप्शन आपके सामने है मंगोलिया, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और जापान। अभी दोस्तों हाल ही में भारतीय सेना ने मंगोलिया के साथ मिलकर के एक सैन्य अभ्यास किया है जिसका नाम है नोमेडिक एलिफेंट, जो कि 17 जुलाई 2023 को शुरू हुआ था। इसके अलावा नोट करें, इस अभ्यास का जो आयोजन है वो मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर में किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट, मंगोलिया की जो राजधानी है वो क्या है साथियों? मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर और मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर के अंदर नोमेडिक एलिफेंट सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए मंगोलिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में खाद्य पदार्थों की कमी और बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए किस देश ने आपातकाल की घोषणा की है? ऑप्शन आपके सामने सोमालिया, नाइजीरिया, केन्या और बोत्सवाना। अभी दोस्तों हाल ही में नाइजीरिया के राष्ट्रपति और नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं बोला टिनुबू। आप यहां से नोट करते जाएं, नाइजीरिया के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? बोला टिनुबू। और बोला टिनुबू के द्वारा खाद्य पदार्थों की कमी और बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए नाइजीरिया में आपातकाल की घोषणा की गई है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी नाइजीरिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में औथुर पान के पत्तों के लिए किसे जीआई टैग प्रदान किया गया है? ऑप्शन आपके सामने गोवा, तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र। दोस्तों बात करें जीआई टैग की तो 1999 के अधिनियम के दौरान इसकी शुरुआत होती है। आप यहां से नोट कर सकते हैं जीआई टैग की जो शुरुआत है वो 1999 के अधिनियम के दौरान इसकी शुरुआत होती है। इसके अलावा नोट करें ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन आता है और ये 10 वर्षों के लिए प्रदान किया जाता है। पहली बार की हम बात करें तो पहली बार जीआई टैग जो है वो 2004 में प्रदान किया जाता है और 2004 में पहली बार जीआई टैग जो है वो किसे प्रदान किया गया? दार्जिलिंग की चाय को। वेरी इंपॉर्टेंट, किसे प्रदान किया जाता है? दार्जिलिंग की चाय को पहली बार 2004 में जीआई टैग प्रदान किया गया। अभी दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु को औथुर पान के पत्तों के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में वेस्टइंडीज़ के खिलाफ विदेश में टेस्ट डेब्यू पर सर्वाधिक रन बनाने का भारतीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? ऑप्शन आपके सामने पृथ्वी शॉ, रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल और श्रेयस अय्यर। अभी दोस्तों हाल ही में भारत और वेस्टइंडीज़ के बीच डोमिनिका नामक स्थान पर टेस्ट मैच हुए हैं। कहाँ पे हुए हैं? डोमिनिका नामक स्थान पर। इस मैच के दौरान भारत के जो यशस्वी जायसवाल हैं, आप यहाँ से नोट करते जाएं, भारत के यशस्वी जायसवाल के द्वारा 171 रन बनाकर, कितने रन बनाकर? 171 रन बनाकर विदेशी धरती पर टेस्ट डेब्यू मैच में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड हासिल किया है। इसके अलावा नोट करें, यशस्वी जायसवाल का ये पहला टेस्ट मैच था। वेरी इंपॉर्टेंट, कितने रन बना करके? 171 रन बना करके विदेशी धरती पर टेस्ट डेब्यू मैच में सर्वाधिक रन बनाने का भारतीय रिकॉर्ड हासिल किया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, यशस्वी जायसवाल। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में मानव हाथी संघर्ष को कम करने के लिए गजाह कोठा प्रोजेक्ट किसने प्रारंभ किया है? अभी दोस्तों हाल ही में मानव हाथी संघर्ष को कम करने के लिए असम राज्य के द्वारा गजा कोठा प्रोजेक्ट को प्रारंभ किया गया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, असम। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? ऑप्शन आपके सामने तेल और प्राकृतिक गैस निगम, Adani transmission limited, gas authority of India, भारतीय इस्पात प्राधिकरण। अभी दोस्तों हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार की बात करें तो ये किसे प्रदान किया गया है? अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को प्रदान किया गया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number B, Adani transmission limited. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में रेजर पे इंडिया ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे कहाँ लॉन्च किया है? ऑप्शन आपके सामने सिंगापुर, मलेशिया, इंडोनेशिया और वियतनाम। अभी दोस्तों हाल ही में रेजरपे इंडिया ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे जो है वो मलेशिया के अंदर लॉन्च किया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, मलेशिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, टाइम्स हायर एजुकेशन की विश्व में सर्वश्रेष्ठ युवा विश्वविद्यालय 2023 की सूची में शीर्ष स्थान किसे मिला है? ऑप्शन आपके सामने Paris sciences and letters, Mahatma Gandhi विश्वविद्यालय, नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, हांगकांग विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। अभी दोस्तों हाल ही में टाइम्स हायर एजुकेशन की विश्व में सर्वश्रेष्ठ युवा विश्वविद्यालय 2023 की सूची में नानयांग यूनिवर्सिटी जो है वो प्रथम स्थान पर है। जबकि भारत की हम बात करें तो भारत की महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी इसमें प्रथम स्थान पर है। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भारत की जो महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी है जो कि केरल में स्थित है, ये इसमें शीर्ष स्थान पर है, यानी कि प्रथम स्थान पर है। इस प्रकार से पूरे वर्ल्ड में नानयांग यूनिवर्सिटी प्रथम स्थान पर है, जबकि भारत की हम बात करें तो भारत की महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी इसमें प्रथम स्थान पर है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, Nanyang university. और ये नानयांग यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ की है? सिंगापुर की। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, आईआईटी दिल्ली का ऑफशोर कैंपस कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन आपके सामने मिस्र, ओमान, तंजानिया और यूएई। दोस्तों बात करें आईआईटी दिल्ली के ऑफशोर कैंपस की तो ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? यूएई के अंदर स्थापित किया जाएगा। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, यूएई। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में मिशेल बुलोक को किस देश के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन आपके सामने फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और ब्रिटेन। अभी दोस्तों हाल ही में मिशेल बुलोक को ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया। तो आज के लिए साथियों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।